एक बार अर्जुन कहता है कि कृष्ण प्रेमियों में सबसे आगे मैं हूं, अभिमान कर लिया। तब भगवान अर्जुन को लेकर के गए, जंगल में एक बुढ़िया थी और तीन तलवारें लटका रखी थी नंगी बुढ़िया ने, और सन्यासिनी बुढ़िया थी, बालों की जटाएं। अर्जुन से कहा कि, कि जाके बुढ़िया से मिल के आओ, समाचार मुझको देना, लेकिन अपना परिचय ना बुढ़िया को दे देना गलती से, नहीं तो जीवित लौट कर नहीं आओगे। अपना परिचय नहीं देना, ये नहीं कहना अभिमान में आके मैं कृष्ण का प्रेमी अर्जुन, ये सब नहीं कहना, बस उनका परिचय जानकर मेरे पास आओ। अर्जुन गया तो वो बुढ़िया क्या करी थी, दो तलवारें दीवार पे लटकी थी, एक तलवार शान पे लगा रही थी, पैने कर रही थी, और ये हर रोज लगाती थी, फिर रख देती, फिर दूसरी तलवार। अर्जुन ने कहा, माता ये क्या कर रही हो आप? कहते पूछ मत, पूछ के तूने जले पे नमक डाल दिया, ये किसके लिए तलवार है, किसके लिए पैनी कर रही है? कहते हैं एक तो अर्जुन को नहीं छोड़ूंगी, मिल जाए मुझको। अर्जुन ने सोचा अच्छा किया जो प्रभु ने मुझको कह दिया अपना परिचय नहीं देना, नहीं तो बच के नहीं आओगे। सच्ची बात, अब मैं अपना परिचय नहीं दूंगा। कहा कि अर्जुन ने आपका क्या बिगाड़ा, आप अर्जुन को क्यों मारना चाहती हो? कहते पूछो मत, मेरा बस चले आ जाए मेरे सामने एक ही बार में और काम तमाम कर दो अर्जुन को। क्या बिगाड़ा अर्जुन ने? कहता मुझको बड़ा कष्ट दिया अर्जुन ने। क्या यदि युद्ध हार जाता तो क्या बिगड़ जाता? मेरे प्रभु से इतना कोमल, मेरे प्रभु रथ हंकवाया उस दुष्ट ने, और हाथ इतने कोमल, मक्खन से भी कोमल, और घोड़ों की रास हाथ में पकड़ी, लगी होगी उनके हाथों में। अब वो तो प्रेम के अधीन हो जाते हैं, तो कृष्ण ने तो अपना प्रेम निभा लिया रथ हाँक करके, लेकिन अर्जुन ने कौन सा प्रेम निभाया? अपना दास बना लिया जो जगत का स्वामी है, और देखा भी नहीं कि कृष्ण कितना कोमल है, इतने कोमल कोमल हाथ, घोड़ों के लगाम हाथों पकड़े, निशान पड़ गए। मैया एक, ये तो उनका है, अ, ये तलवार अर्जुन के लिए मिल जाए, और दूसरी तलवार किसके लिए? कहते हैं उसके लिए है। लाज चली भी जाती, क्या आफत आ गई थी। मेरे प्रभु द्वारका में भोजन कर रहे थे, भोजन छोड़ करके द्रौपदी के पास आना पड़ा, साड़ी बन गए। बड़ी अपने आप को भक्त मानती है, जब भी कोई कष्ट आता तुरंत भगवान को पुकारती है।
तो अपने स्वार्थ में प्रयोग कर किया उन्होंने मेरे प्रभु का, अपने स्वार्थ में प्रयोग किए है। और तीसरी तलवार किसके लिए? मिल जाए मुझको यशोदा, छोड़ूँगी नहीं उसको तो मैं बिल्कुल भी। कहते यशोदा ने आपका क्या बिगाड़ा? अरे मक्खन खा लिया था, चुरा लिया था, क्या बिगड़ा? नौ लाख गाय हैं तुम्हारे पास और एक ही लाडला है। अगर मक्खन खा भी लिया, कोई मटकी तोड़ भी दी, तो ऐसे रस्सी से बांधोगी औखल से। अगर वो वृक्ष जो टूट के गिरे हो तो अच्छा हुआ, एक इधर गिरा एक इधर गिरा, बीच में मेरा कन्हैया बच गया। अगर कन्हैया के ऊपर गिर जाता। और जब भी कृष्ण मेरे पास आता है तो मैं देखती हूं कि उनकी उसमें निशान अब भी पड़ा हुआ कमर में रस्सी का। कैसी निर्मोही है ये मैया। इन तीनों को तो मैं छोड़ूँगी नहीं, बस मिल जाए मुझको तीनों में से कोई। अर्जुन चुपचाप मत्था टेक करके वापिस आ गए। अर्जुन ने कहा प्रभु ये क्या खेल है? भगवान ने कहा तुमको अभिमान है ना कि मेरे जैसा कोई कृष्ण प्रेमी नहीं, प्रेम तो उसका देखो, आज तक उसने कभी दर्शनों के लिए भी मुझसे प्रार्थना नहीं की, प्रभु एक बार दर्शन दे दो, आज तक नहीं कहा। कितना मुझसे प्रेम करती है तुमने देख ली है, लेकिन मैं अपनी तरफ से भले चला जाऊँ उसके पास, लेकिन उसने आज तक मेरे दर्शनों की भी प्रार्थना नहीं की है। वो ये सोचते पत्नी प्रभु किस स्थिति में होंगे, मैं क्यों बुलाऊं। अब राधा के संग लीला कर रहे होंगे, गोपियों संग खेल कर रहे होंगे, ग्वालों के संग होंगे, अपने सुख में होंगे, मैं उनके सुख में अपने लिए क्यों विघ्न करूं। यह है प्रेम तो। और तुमको अर्जुन अहंकार है कि मेरे जैसा कोई प्रेमी नहीं है। तो अहंकार कब आता? तो अर्जुन को अहंकार कब आया? अर्जुन ने जब देखा किसी के पास भी वो प्रेम नहीं है कृष्ण के प्रति जो मेरे पास, तो दूसरे में क्या देखा उसने? अवगुण देखा, मेरे जैसा कोई दूसरा नहीं, मतलब दूसरे छोटे हैं और तू बड़ा है। तो दूसरे में छोटेपन की भावना और अपने आप में बड़ेपन की भावना। तो भगवान इस अभिमान से क्या करते हैं? ईर्ष्या करते हैं, द्वेष करते हैं अभिमान से। अभिमान को भगवान ने अर्जुन के खत्म कर दिया, क्योंकि भगवान करते हैं अभिमान से द्वेष, इसलिए अभिमान को भगवान ने खत्म कर दिया इस लीला से अर्जुन का।